एक बार की बात है, एक धने जंगल में एक कुट्टा और एक सियार रहते थे, कुट्टा हमेशा खुश रहता और सियार हमेशा दुखी रहता, एक दिन कुट्टा और सियार आपस में मिले, सियार ने कुट्टे से कहा, तुम्हारी जिंदगी कितनी खुशाल है, तुम्हारे पास हर समय खाना होता है और तुम खुश रहते हो मेरे पास तो कुछ भी नहीं हमेशा भूखा रहता हूँ कुट्ता हसा और सियार तुम्हारी समस्या ये है कि तुम हमेशा दूसरों की लाइफ देख कर दुखी होते हो तुम्हें अपनी खुशियों पर भ्यान देना देखो, मेरे पास खाना है, क्योंकि मालिक मुझे अच्छा खाना देता है, लेकिन मैं उसे उसके अच्छे व्यवहार के लिए धन्यवाद्धी देता हूँ सियार ने सोचा कि कुट्ता सही कह रहा है, और उसने कोशिश करने का निर्मय लिया, उसने खुद को खुश रखने के लिए जंगल में छोटे छोटे काम करने शुरू किये और दूसरों की मदग की, घीरे घीरे सियार की जिंदगी भी बदलने लगी और वह भी खुश रहने इस कहानी से हमें ये सिखने को मिलता है कि खुशी बाहर की चीजों में नहीं बनकी हमारे अपने दृष्टिकोन और दृष्टिकोन में होती है अगर यह कहानी पसंद आई तो विडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें